अगर आदमी को पकड़ के बोले साहम तो कुस्टा में जगड़ा हुआ तो आ गए तो रिपोर्ट लिखा दी साहम लेगन आप छोड़ दो चोड़ने पर आथे नहीं आप ठीक है यार दारू ही तो पी एस नहीं मगर आपको कंट्रोल साथ जो करो आपसे महताराम हमारा कमिटमेंट आप अगर दारू आपके गाउं में बंद ना हो तीन दिन का समय तीन दिन के बाद आप मेरे पास थाने आ जाना मैं आपसे कह रहा हूं मैं थाना छोड़ के चला जाओं अगर आपके गाउं में दारू बंद नहीं करा पाया मुझे बर्दी क्या दारु पीने वाले pak इसे की तारफ करूगा मैं क्टारुपीने वाला वह तो चाए है दारु पीना चाहिए क्या नुग हो पॉत गूने अगर चार होगर के भाणे बरतर ब्हके जाते हैं आरे एक समख्या हम पाँच आदमी की और उंगली उठाते हैं महातारण पुरा मत मनना हमने एक उठाई तीन उपला जाती हैं हमारा खुद का कशूर है हम क्या कर रहे हैं अपने बच्चों को क्या सिख्षा दे रहे हैं अगर आप चाहर हो तो एक गाउं ये गाउं तो मिसाल बन जाएगा को हम पूरे थाना छेतर से सराफ विक्राइबंद करा सकते हैं कोई पड़ी बात नहीं है पुलिस के लिए केवल आदमी तो सोच ले लेकर मैं जो एक बात कह रहा था पूरी नहीं हो पाई कि अगर एक आदमी दारू बेच रहा है आदमी है तो आदमी को माबाप है तो उनको मैं तो सबके लिए कह रहा हूं अब अगर हम पीने ही नहीं जाएंगे तो बेचने वाला कब तक बेचेगा मैं उससे आप बताओ कब तक बेचेगा, मैं आपसे पूछता हूँ, कब तक बेचेगा, एक दिन रखेगा, दो दिन रखेगा, तीन दिन रखेगा, चार दिन रखेगा, सला आखरी मैं सोचेगा, मेरी एक नहीं बिकरी क्या करूँ, खत्म कहा नहीं, तो ये असल में सामाजिक समस्या है, जब तो पूरे के पूरे और रासन करीदो पूरे के पूरे आजाओ दारू की दुकान में जाना तो पूरी जाली लगी रहती है इतना सा हाथ गुस्ता बस उससे में से बोतल नकलती है यह आलम है कि दारू वाले को भी डर है कि जो खरीदने वाले हैं लूट ना ले दुकान में तो यह दारू वालों का क्या है समस्या क्या है क्या है कि हम लोगों के उपर डिपेंड करता है अगर हम अपने परवार के सदस्यों को रोग दें तो अपने हम समस्या खतम हो जाएग तो यहां से लेके जब उसको करेली तक जाना पड़ेगा तो कष्ट होगा है वो तो मैंने आपसे कहदी भोतों में बंद कराई दूँगा लेकिन आप लोग भी डाटों आप लोगों को भी कष्ट उठाना पड़ेगा आप लोग भी अपने परवार के सदुस्यों को रोकी है मैंने तो एक अभ्यान चलाए था अभी गाओं के अरे आर तुम लोग चाहें पकड़ गए अरे इधार आओ मेरे भाईयो इधार आओ इधार आओ यसा नहीं माता मैंनों कोई घटा कर दिया आप लोग इधार निकल गए अभी ये जुलाई का समय है अगस्त सुनो सुनो मेरी अगस्त के बाद आप लोगों को हाँ जोड़ के प्राथन कर रहा हूं निवेदन कर रहा हूं गजारिस कर रहा हूं आप से मैंने पिछली बार में टीकमगड में था टी आई उस समय रक्षा बंदन के टाइम पर हम इसकूलों में निकले थे और हमने अपनी छोटी-छोटी बच्चियों से कहा अन्य का बेटा घर जाना घर जाके अपने माबाप से कहना कि हमें तुम एक हजार रुपया की मिठाई मतला जो मिठाई खाते ना बाईयों को खिलाते हैं घर में खाते मिठाई नहीं चाहिए एक हजार रुपया बचा लो उस एक हजार रुपय का एक हे परवार जाता है उस परवार परवार का जवान बेटा चला जाता है उस परवार पर पे गुजरती है तो मिठाई नहीं लाना है अब आप लोग को हो कि हम घर में मिठाई नहीं लाके देंगे जो हमाई घर में बेटा है हमाई पती है जो मोटर साइक चलाते हैं उनको एक हेलमेट लाके देंगे जो गई एक बात दूसरी बात जब भाई अपनी बेहन को राखी बानता है तो बेह तुझे और दूसरी बच्चियां है जो और बेहने हैं उनको भी बेहन मानना है उनकी रच्छा करना है। अगर हम करेंगे तो ये प्रतिग्यां करवाओ ना रक्षा बंदन पर आप करवाओ आप अपने घर में चितनी भी आपकी बेहन वेटियां हैं जो भी हैं आप सब महलाएं मिलके इस गाहों में तरपंजी कहां चले गए ये अभ्यान सुरू करो ना केवल दारू छोड़ो या मैं तो केवल ये चाह रहा हूं कि जो मैंने भी बात कही हैं तो हम ये ये क्यों नहीं करें हम रक्षा बंदन पर ये चीज करें हैं अब हम मिठाई ठाई आप इस वार नहीं करेंगे आजार-दोजार खर्च कर आप ये थोड़ी बहुत करा लो हेलमेट लिएओ आप देख अभी रोड़ पे निकल जाओ एक आदमी गाड़ी चला रहा होगा उसके पीछे उसकी पतनी बैठी होगी दो तीन बच्चे बैठे होगी और सत्तर अब बैसे कमनी चलाएगा और फोर लाए ने और कोई बड़ा गाड़ी वाला कट भी मार गया तो गए काम से पालों पड़ा अगर कमाने वाला चला गया तो परवार हमें साथी बड़ा है है समस्या के नहीं है तो पहली समस्या ये दूसरी लड़कों जे कह रहा हूं आपकी बच्ची को अगर किसी लड़के ने चेड़ा तो भी तो किसी का बच्चा है अगर हम अपने बच्चों को रोकेंगे तो ब बोड़ी भी रोकनी है और बोड़ा को भी रोकना है अभी अभी मैं जब आपका फोन आया आप सुनके आश्चर करोगे मैं जगे का नाम तो मुझे याद नहीं है वो परवार के लोग आए तो वो मैल करेली के हैं तो एक लड़का है उसकी तीन बच्ची आए मलब साधी है अब बोड़की साथ तारी को साधी हुई अभी बिदा उससे लोटी सुष्णाल से और उस लड़के के साथ वगी जो तीन बच्चों का बात अभी उनको मेठा लगे समझा रहा था जब आप से मैं बात कर रहा हूं अभी वो थाने में बैठे तो सिक्षा हमको अपने आट क्यों इसलिए कर रहे हैं कि है यहां नरसंगपुर में पहली नरसंगपुर में मैं आया चार महीने हुए मुझे चौनाओ कि दो तिन दिन पहले आया था इस जिले में मुझे बांगी सब कुछ अच्छा है केवल मुझे दो बड़ी समस्यां देखी जिसमें सबसे बड है सरकारी चीज है तो यह यहां पर मुझे सबसे बड़ी समस्या दिखी आपको अंदर की वाद बता रहा हूं तो मैं मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि कम से कम आप लोगों ने बुगल तो बजाया आप लोग इखटे तो हुए अगर आप सब इखटे हैं और आचाते हैं तो आपका गाउं आदर्स गाउं होगा ओदसा आदर्स गाउं होगा कि यहां ना तो किसी लड़की की कोई रोपोर्ट आई कि सार हमको भलाने लड़के ना गाउं के लड़के ना चेड़ लिया कि हम सब अपने बच्चों को सिक्छा अच्छी देंगे बात खतब तो अभ अगर भी लुगाई के कैसे मा के कहने से बच्चों के कहने से मान जाते तो का टी आई साब को यहां आना पड़ता है अब तो यह तो बिचारा करो ही मत अब तो यह सा होगा कि दारू पी के भी अगर उसने घदर मचाई आप तो फोन लगाओ सुनतो लो हमाई पुलिस आईगी और उसको घर में से निकालेगी और भी से जूता देना सुरू करेगी और गाओं साही निकाल के ले आएगी बात कता हूँ आज भी मैं यह कहता हूँ तो गल्ती आपकी है ना कि दारू वाले में काद हो जा रहे सुनो तो गारू बाले हम आजार रुपईया दे रहे हैं घरवालों को इसलिए है नहीं बैठे हो जापकी शोड़ा आप तो बिल्कु लुकता गई लेकिन अगर यही जूते चपले अगर आपने घरवालों में देना सुरू कर दिए होते हैं आप किसी को मारोगे लड़ाई जगड़ा दूसरा होगा आप तानेदार नहीं हो कानू नात्व मतलो लेकिन मैं यही कह रहा हूँ कि अगर यही जूते अपने घरवालों में देना सुरू कर दो क्या दिए हैं आप देते हैं साम देते हैं हम क्या देते हैं कोई देचा नहीं होगा देते हैं आप दो देते हैं हम दो देते हैं साम देते हैं